नमस्कार। पूरक परीक्षा देने वाले लगभग दो लाख से ज्यादा छात्रों के लिए खुशखबरी। जैसे कि आप सभी को पता होगा, MPSOS की तरफ से कक्षा दसवीं बारहवीं का रुक जाना नहीं परीक्षा का परिणाम घोषित हो चुका है। अब आपको इंतजार है अपने पूरक परीक्षा के रिजल्ट का। तो यहाँ पर एमपी बोर्ड की तरफ से आपका कक्षा दसवीं बारहवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है या नहीं किया है, तो कब तक आपका कक्षा दसवीं बारहवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित होने वाला है एमपी बोर्ड की तरफ से, आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी रियल जानकारी मिलने वाली है। तो सबसे पहले तो जान लीजिएगा, इस वर्ष सभी छात्र पास होने की संभावना है। मतलब एमपी बोर्ड की तरफ से जिन छात्रों ने भी पूरक परीक्षा दी है उन सभी छात्रों को पास कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर जान लीजिएगा, एमपी बोर्ड की तरफ से आपका पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर एमपी बोर्ड की तरफ से अभी तक आपका कक्षा दसवीं बारहवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित नहीं हुआ है। तो कब तक आपका पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित होने वाला है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर देख लीजिएगा, एमपी बोर्ड की तरफ से सबसे पहले बारहवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित होने वाला है। इसके साथ ही एक दिन बाद कक्षा दसवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित होने वाला है एमपी बोर्ड की तरफ से। तो कब तक आपका कक्षा दसवीं बारहवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम एमपी बोर्ड की तरफ से घोषित होने वाला है, तो इसकी जानकारी भी आप ले लीजिएगा। एमपी बोर्ड की तरफ से सबसे पहले बारहवीं का परिणाम घोषित होने वाला है, तो कब तक होने वाला है, 28 जुलाई तक। 28 जुलाई तक कक्षा बारहवीं का परिणाम घोषित होने वाला है। इसके साथ ही यहाँ पर 30 जुलाई तक कक्षा दसवीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित होने वाला है एमपी बोर्ड की तरफ से। जैसे ही आपका परिणाम घोषित हो जाएगा तो आपके सामने इस प्रकार के यहाँ पर लिंक आने वाले हैं। कक्षा बारहवीं के लिए इस प्रकार के यहाँ पर लिंक होने वाले है और कक्षा दसवीं के लिए इस प्रकार के यहाँ पर लिंक होने वाले हैं। सबसे पहले एमपी बोर्ड की तरफ से बारहवीं का परिणाम घोषित होने वाला है, उसके बाद एमपी बोर्ड की तरफ से दसवीं का परिणाम घोषित होने वाला है। कक्षा बारहवीं वाले छात्र इस लिंक पे क्लिक करके अपना परिणाम चेक कर सकते हैं और कक्षा दसवीं वाले छात्र इस लिंक पे क्लिक करके अपना परिणाम चेक कर सकते हैं। तो किस प्रकार से आपको अपना परिणाम चेक करना है, उसे चेक करने के लिए सिंपल सा हमने इस लिंक पर यहाँ पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का हमारा पेज खुलकर आ जाएगा। पेज खुलने के बाद सबसे पहले आपको अपना मेन एग्जाम का रोल नंबर यहाँ पर टाइप करना होगा। इसे टाइप करने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर टाइप करना है। इसे टाइप करने के बाद अब आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कक्षा बारहवीं का परिणाम खुलकर आ जाएगा, उसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसी प्रकार से कक्षा दसवीं वाले छात्र अपना परिणाम चेक कर सकते हैं अपने मेन एग्जाम के रोल नंबर, इसके साथ ही एप्लीकेशन नंबर से।
आपको अपना परिणाम चेक करने की डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो आपको क्या करना है, उस लिंक पे क्लिक करके अपना परिणाम चेक कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। इसके साथ यहाँ पर एक और जानकारी ले लीजिएगा, जो छात्र यहाँ पर पूरे परीक्षा में किसी भी विषय में वापस से फेल हो जाएंगे, क्या उनको एक और मौका दिए जाने वाला है एमपी बोर्ड की तरफ से? हाँ दोस्तों, जो छात्र यहाँ पर पूरे परीक्षा में किसी भी विषय में वापस से फेल हो जाएंगे उनके लिए एक और मौका मिलने वाला है। तो कौन सी परीक्षा के लिए एक और मौका मिलने वाला है तो हम आपको बता देते हैं, जो छात्र इस परीक्षा में आ, किसी भी विषय में वापस से फेल हो जाएंगे उनके लिए दिसंबर परीक्षा के लिए एक और मौका मिलने वाला है। वो छात्र यहाँ पर दिसंबर परीक्षा के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट इकतीस दस दो हज़ार चौबीस है। ठीक है, यदि आपको ये जानकारी पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते अगले वीडियो में।